आज की इस वीडियो में हम शनि ग्रह के विषय में बात करेंगे। शनि कौन है, कुंडली में कैसे इनका प्रभाव दुष्प्रभाव होता है, महादशा, साढ़े साती, ढैया आदि में क्या फल होता है, शनि से पीड़ित लोगों को कौन से रोग होते हैं, शनि से प्रभावित लोगों को कौन से कार्य करने चाहिए, महादशा, साढ़े साती, ढैया, पाया आदि कैसे लगती है, इसका प्रभाव क्या होता है, शनि ग्रह के दुष्प्रभाव से कैसे बचा जा सकता है, इसके उपाय क्या-क्या होते हैं, शनि ग्रह की उत्पत्ति से लेकर इसके समस्त प्रभाव की विस्तृत चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे। वीडियो पूरा देखिएगा। चैनल पर यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। वीडियो को लाइक करके अन्य लोगों को जरूर शेयर करें। आइए इस वीडियो का शुभारंभ करते हैं। सबसे पहले हम शनि की उत्पत्ति के विषय में जानेंगे। शनि का जन्म सूर्य एवं छाया के द्वारा हुआ है। सूर्य भगवान की पत्नी का नाम संज्ञा था। संज्ञा सूर्य के ताप से हमेशा खिन्न रहती थी। संज्ञा और सूर्य से तीन संतान की उत्पत्ति होती है, प्रजापति मनु, प्रजापति यम और एक पुत्री यमुना। ये तीन संतान सूर्य और संज्ञा के होते हैं। संज्ञा जब सूर्य के ताप से खिन्न हो गई तो उन्होंने अपनी ही तरह अपनी छाया को बनाया और उसे सूर्य के पास छोड़कर खुद अपने पिता त्वष्टा के पास चली गईं। चूंकि संज्ञा द्वारा निर्मित छाया भी हूबहू संज्ञा जैसी थी, इसलिए सूर्यदेव को भी इसके बारे में पता नहीं चला। छाया सूर्य के साथ पत्नी रूप में रहने लगी। सूर्य और छाया से दो संतान की उत्पत्ति हुई, सावर्ण मनु एवं शनि। ये दो पुत्र छाया और सूर्य के द्वारा उत्पन्न हुए। बाद में जब सूर्य को इस सारी बातों का पता चला तो वे संज्ञा को लेने गए। संज्ञा ने अपने रूप को बदलकर अश्विनी अर्थात घोड़ी का रूप धारण कर लिया था। बाद में अश्वरूप सूर्य और अश्विनी रूपी संज्ञा से दो पुत्र अश्विनी कुमार हुए, जिनके नाम नासत्य एवं दस्त थे। इस प्रकार से वास्तविक संज्ञा से तीन संतानें, संज्ञा की छाया से दो संतान तथा अश्विनी रूपी संज्ञा से भी दो संतान होने से सूर्य के कुल सात संतानें हुई। छाया का रंग काला होता है तथा उनके पुत्र शनि भी कृष्ण नील वर्ण के हुए। नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतन तन्नमामि शनैश्चरम।
नीले अंजन के समान वर्ण वाले रविपुत्र यम जिनके अग्रज हैं, जो छाया और मार्तंड के द्वारा उत्पन्न हैं, ऐसे शनैश्चर को नमस्कार है। शनि के अन्य नाम हैं पंगु, यम, अर्कपुत्र, कोण, असित, सौर्य, नील, क्रूर, दीर्घ, कपिलाक्ष, तरणितनय, छायापुत्र, मंद और शनैश्चर। ये सूर्य से बहुत दूर स्थित हैं, इसलिए इनका स्वभाव ठंडा है। धीरे चलने के कारण इनका नाम शनि है। ये एक राशि को ढाई वर्ष में पार करते हैं। बारहों राशि पर घूमने में इन्हें तीस वर्ष का समय लग जाता है। आइए अब शनि के स्वभाव, गुण, धर्म आदि के विषय में जानते हैं। शनि को पापग्रह कहा गया है, जो कि दुख कारक होता है। इनका स्वरूप काफी बड़ा है, स्वभाव तीक्ष्ण है, नपुंसक संज्ञा है। मकर और कुंभ इनकी दो राशियां हैं। तुला पर बीस अंश परम उच्च रहते हैं। मेष राशि के बीस अंश तक परम नीच होते हैं। कुंभ मूल त्रिकोण राशि मानी जाती है। कर्क और सिंह में ये अस्त होते हैं। संध्या के समय ये बलि होते हैं। अंत्यज जाति, शिशिर ऋतु, मलिन वस्त्र, पर्वत, वन आदि में निवास, सेवक, पृष्ठ से उदय होने वाले, नील कृष्ण वर्ण, तमोगुणी, वायु तत्व, बात व्याधिकारक, संधि स्थान, पश्चिम दिशा के स्वामी, लोहा सीसा आदि में वास, यम देवता, पीला नेत्र, दुस्वप्न, बुद्धिमान, गलित अवस्था, छत्तीसवें वर्ष में भाग्योदय देने वाले, तामसी, ब्रह्मा देवता, मृत्युंजय मंत्र से तृप्ति, नागलोक आदि में इनका निवास। इस ग्रह के गुणधर्म और स्वभाव हैं। कुंडली में गोचर से चौथे, आठवें, बारहवें निंदित स्थान, एक, दो, पाँच, सात, नौ पूजित स्थान तथा तीन, छह, दस और ग्यारह को शुद्ध स्थान बतलाया गया है। विंशोत्तरी महादशा उन्नीस वर्ष की होती है। पुष्य, अनुराधा, उत्तरा भाद्रपद ये तीनों शनि से प्रभावित नक्षत्र माने जाते हैं। आइए अब हम शनि की साढ़ेसाती और ढैया के विषय में जानते हैं। सबसे पहले साढ़ेसाती के संबंध में चर्चा करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि शनि को एक राशि पार करने में ढाई वर्ष का समय लगता है। शनि जिस राशि पर रहते हैं उस राशि तथा उसके आगे तथा पीछे की राशि पर साढ़ेसाती का प्रभाव होता है।
जैसे शनि कुंभ राशि पर हैं तो कुंभ से पीछे की एक राशि मकर, कुंभ के आगे की एक राशि मीन तथा स्वयं कुंभ, इन तीनों राशियों पर साढ़ेसाती का प्रभाव रहेगा। यही शनि जब कुंभ से मीन पर जाएंगे तो मकर की साढ़ेसाती समाप्त हो जाएगी, कुंभ मीन तथा मेष की चलती रहेगी। ढाई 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 वर्ष मिलाकर साढ़े सात वर्ष होते हैं, इसलिए इसे साढ़ेसाती कहा जाता है। शनि जिस राशि पर रहते हैं उसके पीछे वाली राशि का अंतिम ढाई वर्ष साढ़ेसाती रहती है। जिस राशि पर वो रहते हैं उसकी पाँच वर्ष साढ़ेसाती बची रहती है और जिस राशि पर जाने वाले होते हैं उसकी साढ़े सात वर्ष की साढ़ेसाती बची रहती है। पीछे वाली राशि की उतरती साढ़ेसाती पैर पर होती है। जिस राशि पर शनि है उस राशि की साढ़ेसाती हृदय पर होती है और आगे वाली राशि जिस पर शनि जाने वाले हैं उसके सिर पर साढ़ेसाती का प्रभाव माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि दीर्घायु व्यक्ति के जीवन में तीन बार शनि की साढ़ेसाती आती है। तीस तीस वर्ष में साढ़ेसाती आने का क्रम होता है। साढ़ेसाती का फल विभिन्न राशियों के लिए अलग अलग हो सकता है। कुंडली में शनि की स्थिति से भी इस साढ़ेसाती का फल अलग हो सकता है। किन्हीं किन्हीं को साढ़ेसाती आने पर लाभ और किन्हीं को हानि भी हो सकती है। कर्क और वृश्चिक धन एवं मीन राशि वालों के लिए साढ़ेसाती ज़्यादा कष्टकारी हो सकती है। वृष, तुला, मकर, कुंभ राशि वालों के लिए शुभ भी हो सकती है। मिथुन एवं कन्या राशि वालों के लिए मध्यम फलकारक हो सकती है। जिस तरह प्रत्येक ग्रह गोचर से जन्मस्थ चंद्रमा से अपनी स्थिति के अनुसार शुभ अशुभ फल देते हैं, वैसे ही शनि भी गोचर करता हुआ अपनी स्थिति, वर्ण, आकार के अनुसार फल प्रदान करता है। ढाई ढाई वर्ष प्रत्येक राशि में परिभ्रमण के अनुसार साढ़ेसाती के मध्य भी अनुकूलता प्रतिकूलता आती रहती है। अब हम शनि की ढैया के विषय में जान लेते हैं। तदुपरांत शनि के प्रभाव और शनि की दशा, साढ़ेसाती, ढैया आदि के निवारण के उपाय के बारे में जानेंगे। अपनी जन्म राशि से शनि के वर्तमान गोचर राशि तक गिने। यदि शनि चतुर्थ या अष्टम हो तो शनि की ढैया होती है। जैसे माना कि आपकी राशि वृश्चिक है और शनि वर्तमान में कुंभ राशि पर हैं, तो वृश्चिक से कुंभ राशि तक आपको गिनना चाहिए। वृश्चिक, धनु, मकर और कुंभ, ये कुल चार हुआ। अर्थात आपकी राशि से शनि वर्तमान में चतुर्थ राशि पर हैं, इसलिए वृश्चिक राशि वालों को शनि की ढैया रहेगी।
यह दशा ढाई वर्ष रहती है। कुंडली में शनि की स्थिति के अनुसार इस दशा काल में भी शुभ अशुभ फल प्राप्त होते हैं। इसके अलावा शनि का पाया भी होता है, जिससे शुभाशुभ फल की प्राप्ति जातक को होती है। अब हम शनि के पाया के बारे में जानेंगे। आपकी राशि से शनि यदि पहले, छठे या ग्यारहवें घर में हो तो सोने का पाया होता है। आपकी जन्म राशि से शनि यदि दूसरे, पांचवें या नौवें हो तो चांदी का पाया होता है। आपकी जन्म राशि से तीसरे, सातवें या दसवें शनि हो तो तांबे का पाया होता है। आपकी राशि से चौथे, आठवें या बारहवें शनि हो तो लोहे का पाया होता है। इस तरह शनि के चार पाद या पाए बतलाए गए हैं, स्वर्ण, रजत, ताम्र और लौह। इनका फल भी जान लेते हैं। यदि आपका सोने का पाया हो तो यह सुख में कमी देता है, अर्थात शनि यदि आपकी राशि से पहले, छठे या ग्यारहवें भाव में होते हैं तो सोने का पाया होता है। इसमें सुख की हानि बतलाई गई है। यदि शनि चांदी के पाए में है, अर्थात आपकी राशि से दूसरे, पांचवें या नौवें में गोचर कर रहे हैं तो इसे शुभ माना जाता है। घर में खुशियां आती हैं, सभी कार्य पूर्ण होते हैं, सुख समृद्धि में वृद्धि होती है। यदि शनि तांबे के पाए में गोचर कर रहे हैं, अर्थात आपकी राशि से तीसरे, सातवें या दसवें हैं तो यह भी अच्छा समय होता है। धन धान्य में वृद्धि होती है, सुख सौभाग्य सम्मान में बढ़ोतरी होती है। शनि का चौथा पाया लौहपाद कहा जाता है। आपकी राशि से यदि शनि चतुर्थ, अष्टम या द्वादश होते हैं तो इसे लौहपाद कहा जाता है। इसे अशुभ कारक माना जाता है। इसमें सुख सुविधा की कमी, धन धान्य की हानि तथा पारिवारिक स्थिति ठीक नहीं रहती है। इस तरह से सोने एवं लोहे का पाया या स्वर्णपाद, लौहपाद नुकसान देने वाला तथा रजत और ताम्र का पाया शुभ कारक बतलाया गया है। इससे यह सिद्ध होता है कि शनि के प्रभाव से कोई बच नहीं पाता, इसीलिए शनि को न्यायाधीश कहा जाता है, जो कि जीव के शुभाशुभ कर्म का फल प्रदान करता है। आइए अब शनि की दशा, साढ़ेसाती या शनि के प्रभाव से होने वाले विभिन्न परेशानियों तथा उसके स्वरूप को समझते हैं। शनि को आयु का कारक कहा गया है। इसे मार्केश भी कहा जाता है। स्नायु पर इसका प्रभाव होता है।
शनि वृत्ति कारक भी है। उद्योग धंधे, शारीरिक श्रम वाले कार्य, जन आंदोलन, गुप्त वार्ता, अपवाद फैलाना, मनमानी करना, दासवृत्ति देना, चोरी, द्रव्य का अपहरण, हिंसा, अविवेकपूर्ण कार्य आदि में प्रवृत्त करता है। दूसरों को पीड़ा देना, परदेश में वास करना, पराक्रमी, दूसरों की सेवा आदि में लगाता है। शनि से प्रभावित लोग उच्च कोटि के विचारक, तत्ववेत्ता भी हो सकते हैं। शनि सूर्य पिता पुत्र हैं, परंतु शनि की सूर्य से शत्रुता होने से दोनों का कुंडली में साथ होना, आमने सामने होना अशुभ फल देने वाला हो जाता है। शनि के बलहीन होने पर भाग्यहीनता आती है। यह भाग दौड़ परिश्रम कराता है, ज्वर, अपंगता आदि देता है, नीचों की संगति देता है, बुद्धि को भ्रमित कर देता है, एक स्थान पर ज़्यादा देर टिकने नहीं देता, सब कुछ छीनकर दरिद्र बना देता है। यह इसका लक्षण है। शनि की साढ़ेसाती, ढैया, महादशा आदि समय में शनि जातक के सभी कर्मों का हिसाब लेता है। जिनके अच्छे कर्म हैं वह इस अवधि में लाभ भी पाते हैं। शनि की साढ़ेसाती में नया कार्य, नया उद्योग धंधा आदि बिना ज्योतिषीय सलाह के नहीं शुरू करना चाहिए। शनि को जीवों का हितैषी भी कहा गया है। शनि अपनी दशा में जीवों को स्वर्ण की तरह तपाकर खरा बना देता है। शनि का दुष्प्रभाव दूर करने के लिए विविध अनुष्ठान, दान, होम, रत्न आदि के बारे में हमारे शास्त्रों में बतलाया गया है। शनि से पीड़ित लोगों को उन्माद, सोचने समझने की शक्ति का खत्म होना, मांसाहार, जीव हत्या, मदिरा आदि मादक पदार्थों का सेवन करने लगता है। शनि वात रोग देता है। शनि से पीड़ित लोग बिना खाए पिए ही फूलने लगते हैं। शरीर में वायु कुपित हो जाती है। सट्टा, जुआ, लॉटरी आदि में अपने संग्रहित धन को नष्ट कर देते हैं। भगंदर, गुप्त रोग, फोड़े फुंसी, अत्यधिक चिंता, पाचन क्रिया का नष्ट होना, बवासीर, आंतों के रोग, आमाशय जनित रोग, गठिया रोग, हस्तमैथुन की लत, अनैतिक व्यभिचार, शरीर के वीर्य रज को स्खलित करना, जोड़ों के रोग, नस से संबंधित रोग, सिर दर्द, नेत्र पीड़ा, मूर्छा, मिर्गी, हिस्टीरिया, दौरा पड़ना, टीबी, पसीने में बदबू, कैंसर आदि अनेक रोग व्याधि शनि के दुष्प्रभाव के कारण हो सकते हैं। शनि यदि कुंडली में उत्तम स्थिति में हो तो वे उत्तम फल भी देते हैं। यश, सम्मान, प्रतिष्ठा, लाभ आदि होता है।
शनि के प्रभाव से जहां राजा रंक बन जाता है, वहीं रंक भी राजा बन जाते हैं। जिनके शनि अनुकूल हों, कुंडली में शनि की विशेष स्थिति हो, उन्हें काले रंग की वस्तुओं, लोहा, ऊन, तेल, गैस, कोयला, सीमेंट, कार्बन से बनी वस्तुएं, चमड़ा, मशीन के पुर्जे, पेट्रोल, पत्थर, तिल, रंग आदि से संबंधित व्यापार करना चाहिए। चपरासी की नौकरी, ड्राइवर, समाज कल्याण विभाग, नगर पालिका, जज, वकील, राजदूत आदि के कार्य भी शनि की अनुकूलता से प्राप्त हो जाते हैं। अब हम शनि पीड़ा से निवारण के लिए विभिन्न उपायों के बारे में जानेंगे। शनि पीड़ा से निवृत्ति के लिए भगवान शिव की आराधना, महामृत्युंजय जप, रुद्राभिषेक, रुद्रार्चन आदि श्रेष्ठ बतलाया गया है। शनि पीड़ा निवारण के लिए हनुमान जी की उपासना श्रेयस्कर कही गई है। जो लोग शनि महादशा, साढ़े साती, ढैया, पाया आदि से पीड़ित हों, उन्हें वाल्मीकि रामायण के अंतर्गत सुंदरकांड का पाठ कराना एवं करना चाहिए। नित्य हनुमान जी का दर्शन, हनुमान चालीसा आदि का पाठ करना चाहिए। शनि मंगल के दिन विशेषकर सरसों या तिल के तेल का दीपक हनुमान जी के सामने या पीपल वृक्ष के नीचे जलाना चाहिए। दीपक में थोड़ी सी काली तिल भी छोड़ना चाहिए। शनि मंत्र का वैदिक, तांत्रिक या बीज मंत्र का अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार जप कराकर उसका दशांश हवन, दशांश तर्पण, मार्जन, ब्राह्मण भोजन आदि कराना चाहिए। शनि पीड़ा से मुक्त के लिए छाया पात्र का दान करना चाहिए। जप, हवन आदि के बाद शनि के निमित्त दान करना चाहिए। शनि की जप संख्या तेईस हजार बतलाई गई है। इसे कुछ लोग चतुर्गुणित भी मानते हैं। बांस की डलिया में इन दान सामग्रियों को अपनी शक्ति के अनुसार लाकर ब्राह्मण को दान देना चाहिए। नीलम, काला तिल, काला उड़द, तिल का तेल, सरसों का तेल, काला कपड़ा, कुर्थी, लोहा, भैंस, काली गाय, काला पुष्प, जूता, कस्तूरी, सोना तथा दक्षिणा लेकर शनि पीड़ा निवारण के लिए संकल्प पूर्वक दान करना चाहिए। जो वस्तुएं प्राप्त न हों उसके निमित्त द्रव्य देना चाहिए। दान आदि शनिवार को सायंकाल में करना चाहिए। शनि पीड़ा निवारण के लिए नीलम, नीली, जमुनिया आदि धारण करना चाहिए।
मध्यमा अंगुली शनि की अंगुली बतलाई गई है। जो भी रत्न अंगूठी आदि पहने उसी में पहनना चाहिए। काले घोड़े की नाल का छल्ला, नाव के कील का छल्ला भी शनि शांति के लिए पहना जाता है। शमी वृक्ष की पूजा, दीपदान, जलदान तथा शमी के जड़ की अंगूठी को भी धारण किया जा सकता है। शनि पीड़ा निवारण के लिए इन औषधियों से स्नान करना भी लाभकारी बतलाया गया है। पीली सरसों, देवदारू, हल्दी, लोध, सरपुंखा, कुष्ठ, तीर्थ का जल, धान का लावा, बरियरा, लजालू, नागरमोथा एवं कंगुनी को मिलाकर जल में भिगोकर स्नान करने से भी ग्रह पीड़ा शांत हो जाते हैं। ये जितने भी उपाय हैं ये सभी प्रामाणिक और शास्त्रीय उपाय हैं। शनि पीड़ा निवारण के लिए अन्नदान, तुलादान, काले उड़द का दान, चना आदि का दान भी उत्तम बतलाया गया है। शनि पीड़ा निवारण के लिए शनि स्तोत्र का पाठ, शनि कवच का पाठ, शनि स्तुति आदि कराना एवं करना भी लाभप्रद होता है। शनि के कुछ लौकिक उपाय भी बतलाए गए हैं। प्रत्येक शनिवार को काली वस्तुओं का दान, शनिवार को नमक का त्याग, आचरण में पवित्रता, भिखारियों को तेल की पूड़ी, बैगन की सब्जी का दान, कोढ़ियों को दान भोजन, मछलियों को आटा, नदी में कोयला बहाना, ब्राह्मण की सेवा, कीकर की दातून का सेवन, सरसों तेल लगी रोटी कुत्ते या कौए को खिलाना, गरीबों को दान देना, चींटियों चिड़ियों को दाना देना, शक्कर खिलाना, शनिवार को भोजन में काली मिर्च, काले नमक का प्रयोग करना, मांस मदिरा का सेवन त्यागना आदि अनेकों लौकिक उपाय भी शनि पीड़ा निवारण के लिए बतलाए गए हैं। इनमें बहुत से सरल उपाय भी हैं जो आप कर सकते हैं, जिन्हें करने की आपकी शक्ति सामर्थ्य हो उसे अवश्य करना चाहिए। बहुत से लोग शनि दर्शन एवं शनि मंदिर में जाने के लिए भी बोलते हैं, परंतु ये शास्त्रीय विधि नहीं है। ग्रहों का दर्शन, ग्रहों के मंदिर में जाना ज़्यादातर शुभ नहीं माना जाता। आप ग्रह शांति कर सकते हैं। ग्रहों का स्थापन मंत्रों से करके, उनका पूजन करके, हवन करके विसर्जन करना चाहिए। ग्रहों के दोष के शमन के लिए भगवान शिव रुद्र की उपासना श्रेयस्कर कही गई है। शनिदेव की पीड़ा की शांति के लिए भी मृत्युंजय रुद्र आराधन, हनुमत आराधन की विशेष महिमा बतलाई गई है। आशा है वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी। शनि से संबंधित अन्य वीडियो तथा अन्य ग्रहों के भी विवेचन की वीडियो हमारे चैनल पर आती रहेगी। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बतलाइएगा। अन्य लोगों को शेयर करिएगा। कोई प्रश्न हो तो आप कर सकते हैं। प्रामाणिक व्रत पर्व त्योहार, ज्योतिष, वास्तु तथा ग्रह बाधा निवारण संबंधी जानकारियों के लिए बने रहें हमारे साथ। नमस्कार, जय विश्वनाथ।